तो दोस्तो अगर आप amplifier बगर की repairing करते हो तो यह circuit board को आप साय जानते होंगे अगर नहीं जानते हो तो मैं आपको बता देता हूँ यह हमारा 7280 का audio amplifier की थे दोस्तो यह हमारा 4.6 watt की output देता है और यह हमारा 2 speaker को चला लेगा और इसको चलाने के लिए हमें 12 volt 1 ampere की input देना पड़ता है power supply तो यह जो हमारा IC लगा हुआ है 7280 का इस IC का pin details मैं आपको आज किस वीडियो में बताऊंगा तो अगर आप इसका pin details जानना चाहते हैं और यह circuit के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्त तक जरूर देखे तो दोस्तो यहां पर मैंने यह circuit board को रख दता 7380 audio amplifier की IC है इसका diagram करके रखाऊं और सब कुछ मैंने इस वीडियो में आपको आसानी से समझा दूँगा तो चलिए दोस्तो बिना देर के आज किस वीडियो को start करते हैं तो दोस्तो यह हमारा 7280 का audio amplifier IC है और इसमें आपको 12 pin देखने को मिलेगा तो यह जो 12 pin देख रहे हैं हमारा first number की pin कहां से होगा यहां से या फिर यहां से हुम कैसे पता करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ देखें दोस्तो मैंने यहां पर यह IC को ले रहा हूँ तो यह जो IC देख रहे हैं इसका एक साइड में हमारा इस प्रकर की छोटा सा छेद होगा तो यह छेद की पास में जो हमारा pin होगा वो हमारा first number की रहेगा और एक साइड हमारा बिल्कुल plane रहेगा तो उसका पास में जो पिन होगा वो हमारा last pin होगा यानिकी 12 number की pin होगा जैसे कि यहां पर मैंने आपको एक छेद बना कर दिखाया हूँ आप लोग देख सकते हो और इसका पास की जो pin है यह हमारा first number की और यह हमारा plane है तो यह जो pin है यह हमारा बारा नमबर की यहां पर देख सकते हो यह 1234567 7, 8, 9, 10, 11, 12, तो इसी प्रकार से हमारा पिन स्टार्टिंग हो जाता है, तो दोस्तों यह IC की पिन के साथ मैंने कनेक्शन करके रखा हूँ, अभी आपको आसानी से समझा देता हूँ, देखिए दोस्तों इस IC का जो सेकेंड नंबर की पिन है, यह हमारा लेप्ट स्पिकर की पॉजिटिव के साथ लगा हुआ है, इसका मतलब यह नहीं है कि आप यहां पर सेकेंड पिन के साथ है के वायर डाल देंगे, और उसको लाके यह स्पिकर की साथ लगा देंगे, तो हमारा स्पिकर चल जाएगा, यहां पर जो भी सारे कनेक्शन देख रहे हैं, वो आपको डायरेक्ट दिख रहा है, लेकिन यह कनेक्शन की बीच में हमारा क्यापसिटर, रेजिक्टर बगरा सब कुछ लगा हुआ है, वो कैसे लगा हुआ है मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि हम यह सेकेंड पिन को ले रहे हैं, तो देखे दोस्तों यह हमारा 223 का आडियो अ पर लगा हुआ है, सेकेंड नंबर की पिन, आईसी का, और यह क्यापसिटर की नेगेटिव पर हमें यह लेट वाली स्पिकर की पोजिटिव आटपूट में लेगा है, तो इसी प्रकार से यह जो कनेक्शन देख रहे हैं, इसके अंदर भी हमारा क्यापसिटर रेजिस्टर लगा हुआ है, अब लोग देख सकते हो, बहुत सरा क्यापसिटर रेजिस्टर आपको देख रहे होंगे, यहां पर इस सर्कुट बोर्ड में, तो इसलिए यह जो भी कनेक्शन देख रहे हैं, यह हमारा डायरेक्ट नहीं है, लेकिन हमारा यह सेकेंड नंबर की आईसी के स साथ मिलेगा, वो मैं आपको बता दूँगा, तो देखें दोस्तों, यह हमारा सेकेंड पिन के बारे में आपको बता दिया, उसके बाद यह जो हमारा पांचवा पीन है, आप यहां पर पावर सप्लाई देंगे, वो 12 वोल्ट की नेगेटिव यहां पर दे सकते हो, छटव यहां पर ही हमारा अडियो की इनपुट मिलेगा, जो हमारा ग्राउंड होगा, अडियो की यह छटवा पिन में, और यह जो हमारा छटवा पिन है, यह हमारा स्पीकर की ग्राउंड में भी जाएगा, हमारा जो स्पीकर की नेगेटिव होगा, वहां में भी जाएगा, तो य है हमारा ground है छटवा पिन उसके बाद है हमारा 7 नमबर की पीन है तो यह जो साथ नमबर की पीन है यह देख सकते हो हमारा right अर्डी होगा वह यहींपुट होगा तो यह LEFT और ground अर्डी होए है हमारा जो aux cable की three i ocas łai रायेगा तो यह हमारा इस पीन के साथ लगा हुआ होता है आप लोग देख सकते हो कुछ इस प्रकार से और उसके बाद यह जो 11 नंबर की पीन है यह हमारा राइट वाल स्पीकर की पॉजिटिव के साथ लगा हुआ है आप लोग देख सकते हो तो इसका मतलब यह नहीं कि यह हमारा डारेक्ट लगा गया और output section मैंने आपको बता दिया तो अभी आता है हमारा power supply तो मैंने आपको बता दिया हो कि 12 volt की जो negative होगा वह आपको यहां पर 16 नंबर की pin में दे रहे हो तो वह हमारा यह जो IC के उपर जो हमारा plate होता है खर्ण कि एक साथ रिए सकते हो कि यह प्लेट भी हमारा। ग्रांड होता है तो यहां पर आप 12-0 की हमारा जो मांच का नेगेटिव के लिए तो इसी प्रकार से यह दोनों हमारा पावार सपले हो गया और यह हमारा आपूट सेक्षन हो गया यह हमारा इंपूट तो यह जो तीनों सेक्षन है वो कहां कैसे करना है मैंने आपको बता दिया हूँ इस board में हमारा जो IC की 12 pin देख रहे हैं इनको आप track करिए जैसे कि मैंने आपको बताया दो नमबर की pin हमारा left वाली speaker की positive के साथ लगा हुआ है वैसे ही मैंने आपको बताया कि 5 नमबर की जो pin है वो हमारा left audio के साथ लगा हुआ है तो यहां पर आप इसका 5 नमबर की pin को इस प्रकार से गिनिए उसके बाद उसको यहां पर track करके देखे तो इसी प्रकार से आप सारे IC की point को यानि की pin को track कर सकते हो और वो pin कहां से लगा हुआ है आप जान सकते हो तो दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना हमारा चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लेना आज में जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस करके all पर दबा देना तो चलिए दोस्तो आज के लिए में रहता हूँ